आइए आज कथा साहित्य में सुनिए विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक जी की लिखी कहानी, पहाड़। पंडित केदारनाथ त्रिवेदी की आयु चालीस वर्ष के लगभग थी। वैसे तो त्रिवेदी जी अच्छे व्यक्ति थे, परंतु उनकी बुद्धि प्राय उनसे असहयोग कर बैठती थी। हठी भी वे इतने थे कि एक बार जो बात पकड़ ली, फिर उसे बड़ी कठिनता से छोड़ते थे और छोड़ते भी थे जब स्वयं उनको उससे कोई हानि अथवा क्लेश होता था। गर्मी का मौसम था। त्रिवेदी जी अपने एक मित्र के यहाँ बैठे हुए थे। दो एक अन्य परिचित भी वहाँ उपस्थित थे। एक महाशय बोले, इस बार कहीं पहाड़ जाना चाहिए। पहाड़ जाने में कितना खर्च लगता है? दूसरे व्यक्ति ने पूछा। अरे भाई, शिमला, मसूरी, नैनीताल जाओ, तब भी खर्च अधिक पड़ता है। मुख्य समस्या निवास स्थान की है। रहने की जगह बड़ी महंगी मिलती है। जी हाँ, रहने की जगह मिल जाए तब कोई अधिक खर्च नहीं है। तो मुख्य खर्च रहने के स्थान का है। जी, भला कितना किराया लगता होगा एक महीने का? वो तो पूरे मौसम का ले लेंगे, आप चाहे जितने दिन रहें। यह क्यों? यह इसलिए कि जो मकान घिर गया वह फिर नहीं उठता, चाहे बाद में जल्दी ही खाली हो जाए। ठीक बात है, सब अपना ठिकाना गर्मी के आरंभ में ही कर लेते हैं, बल्कि सर्दी के अंतिम दिनों में ही स्थान बुक हो जाते हैं। एक महाशय बोल उठे, भोवाली पहाड़ अन्य पहाड़ों की अपेक्षा सस्ता पड़ता है। यह क्यों? वहां भीड़ भाड़ नहीं होती, केवल टीबी के रोगी तथा उनके संबंधी ही जाते हैं। वहां मकानों का किराया इतना अधिक नहीं है। परंतु भोवाली तो टीबी का सेनेटोरियम है। हाँ, पर है तो पहाड़ी जगह और बड़ी स्वास्थ्यप्रद, इसीलिए वहां सेनेटोरियम बनाया गया है। ठीक है, यह बात ठीक कही आपने, तो भोवाली ही चला जाए। त्रिवेदी जी के मित्र बोल उठे, मेरे एक मित्र वहां गए हैं, बल्कि उन्होंने मुझे लिखा भी है कि चले आओ, पर मेरा तो जाना नहीं हो सकता। उनके मकान में जगह है? त्रिवेदी जी ने पूछा। काफी जगह है। त्रिवेदी जी विचार मग्न हो गए। कुछ देर बाद उन्होंने मित्र से कहा, कोई साथी मिले तो मैं चला जाऊं। साथी तो वहां मिल जाएंगे, आप जाइए तो बड़ा अच्छा रहे। मैं मित्र को चिट्ठी लिख दूं। अकेले जाने की इच्छा नहीं होती। अजीब आदमी हो, यह भी कोई मेला तमाशा है क्या? तुम्हें पहाड़ जाना है तो जाओ, इसमें साथी ढूंढने की क्या आवश्यकता है?
आप वहां चले जाइए, स्वास्थ्य सुधर जाएगा। स्वास्थ्य की ही दृष्टि से तो मेरा भी विचार था। विचार था तो उसे पूरा कर डालिए। अच्छा, कल बतलाऊंगा। हाँ, लेकिन जाना हो तो जल्दी ही तय कर डालो, ऐसा ना हो कि कोई और पहुंच जाए। मैं कल अवश्य उत्तर दूंगा। तो ठीक है, आप चिट्ठी लिखेंगे? हाँ, एक यहां से डाक द्वारा भेज दूंगा और एक आपको दे दूंगा। वाह वाह, बस काम बन गया। अकेले जाओगे? हाँ, अभी तो अकेले ही जाऊंगा। वहां अवसर देखकर घर वालों को भी बुला लूंगा। कौन बहुत आदमी हो? कुल तीन आदमी, पत्नी और लड़का। हाँ, तब भी एक बार वहां की स्थिति देखे बिना। अच्छी बात है। त्रिवेदी जी विदा हुए। कहानी के अगले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। घर आकर अपनी पत्नी से बोले, पहाड़ जाने का डौल लग रहा है बड़े सस्ते में, कहो चला जाऊं? चले जाओ। तुम भी चलोगी? मैं नहीं जाती पहाड़ वहाड़। अच्छा, वहां मौका देखकर तुम्हें लिखूंगा। यहाँ का काम तो मेरे बिना चल जाएगा। हाँ, श्री किशन, पुत्र का नाम, सब कर लेगा। तो वहां चिट्ठी लिखवा दूं? लिखवा दो। पत्नी से परामर्श करके त्रिवेदी जी ने प्रसन्नतापूर्वक जाने का निश्चय कर लिया। दूसरे दिन मित्र के यहाँ पहुंचकर चिट्ठी लिखने को कह भी दिया। मित्र ने कहा, जब तक चिट्ठी का जवाब आए तब तक आप तैयारी कर रखिए, जवाब आते ही चल दीजिएगा। तैयारी क्या, खाली बिस्तर और एक ट्रंक। हाँ, कपड़े गरम ले जाऊं या ठंडे? ठंडे ले जाइए, एक आध गरम सूट रख लीजिएगा। और बिस्तर? बिस्तर में कंबल, कंबल या रजाई? रजाई वहां काम न देगी, कंबल ले जाइएगा, रजाई नम हो जाती है। अच्छा, यह क्यों? वहां की हवा में जलांश अधिक होता है, इस कारण रजाई नम हो जाती है। अच्छी बात है, कंबल रख लेंगे। सब बातें निश्चय करके त्रिवेदी जी घर लौटे और चिट्ठी का जवाब आने की प्रतीक्षा करने लगे। दो दिन में कुछ अन्य लोगों को भी पता लग गया कि त्रिवेदी जी पहाड़ जा रहे हैं। एक परिचित रास्ते में मिले तो उन्होंने त्रिवेदी जी से पूछा, सुना पहाड़ जा रहे हो? हाँ, इरादा तो है। कहाँ जाओगे, मसूरी या नैनीताल? भोवाली। तभी तो वहां स्वास्थ्य अधिक सुधरेगा। वहां का जलवायु उत्तम पाकर ही तो वहां सैनिटोरियम बनाया गया है।
मित्र ने मुस्कुराकर कहा, यह बात शायद और लोगों को नहीं मालूम। मालूम होती तो मसूरी नैनीताल ना जाकर भोवाली ही जाते। खैर, यह तो मुझे पता नहीं कि क्यों नहीं जाते। एक अन्य परिचित मिले। उन्होंने प्रश्न किया, सुना तुम कसौली जा रहे हो? कसौली? हाँ। क्या पागल कुत्ते ने काट लिया था? पागल कुत्ते ने काटा होगा आपको। तब फिर कसौली क्यों जा रहे हो? कसौली जा कौन कमबख्त रहा है? तब फिर कहाँ जा रहे हो? भुवाली। अरे हाँ भुवाली, मैंने भुवाली ही सुना था। तो वहां क्यों जा रहे हो? ऐसे ही स्वास्थ्य सुधारने। वहां स्वास्थ्य सुधरता है? हाँ क्यों? जब टीबी वाले अच्छे हो जाते हैं तब साधारण स्वास्थ्य की तो बात ही क्या है। शायद भुवाली जाते कभी किसी को सुना नहीं। जो जानते हैं वे जाते हैं। एक अन्य परिचित मिले। उन्होंने मिलते ही प्रश्न किया, क्या तुम्हें टीबी हो गया है? किसे? मुझे? हाँ। मुझे टीबी क्यों होता? तब भोवाली क्यों जा रहे हो? स्वास्थ्य सुधारने। स्वास्थ्य सुधारने के लिए स्थान खूब चुना। भुवाली का वायुमंडल टीबी के कीटाणुओं से भरा रहता है। जी हाँ, आपके कहने से वहां के वायुमंडल में टीबी के कीटाणु रह ही नहीं सकते। खैर, तुम जानो, हमने तो जो सुना वह कहा। इस प्रकार कई आदमी मिले और उनमें से कुछ ने यही प्रश्न किया, क्या टीबी का शक है? टीबी हो गया है, ज्वर बस गया है, इत्यादि। त्रिवेदी जी झल्ला झल्ला उठते थे, कहते थे, सब गधे हैं, ये लोग यही समझते हैं कि टीबी होने पर ही भुवाली जाया जाता है। खूब। एक सप्ताह पश्चात मित्र ने सूचना दी कि चिट्ठी आ गई है और आप जा सकते हैं। अच्छी बात है, तो कल चला जाऊं? हाँ, कल चले जाइए। कल कौन दिन है? बृहस्पति। बस ठीक है, कल दिन भी अच्छा है। मित्र ने एक चिट्ठी लिखकर त्रिवेदी जी को दे दी। कहानी के अगले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। त्रिवेदी जी काठ गोदाम तक तो निरापद चले गए। काठ गोदाम से जब मोटर पर चले तो चक्कर आने लगे। मोटर की खिड़की पर सिर धरे मुर्दा जैसे पड़े थे। बीच बीच में कै भी हो जाती थी। त्रिवेदी जी मन ही मन कह रहे थे, ऐसा जानते तो कभी ना आते। खैर, किसी प्रकार अपने निर्दिष्ट स्थान पर पहुंचे। यह स्थान एक खड्ड में था। मकान बहुत साधारण तथा छोटा था। उस मकान के आसपास पहाड़ी डोमों के घर थे।
त्रिवेदी जी इस मकान में ठहरकर प्रसन्न नहीं हुए। सबसे अधिक बात जो उन्हें अखरती थी वह ऊपर बाजार में आना। ऊपर आते आते त्रिवेदी जी भैंसे की तरह हाँफने लगते थे और आकर दस पंद्रह मिनट सुस्ता लेते थे, तब आगे बढ़ते थे। मन में सोचने लगे, यह दशा तो हमारा स्वास्थ्य खराब कर देगी। ठंडक यहाँ अवश्य है, परंतु उतरने चढ़ने की मुसीबत भी कम नहीं है। ऊपर आकर देखते कि कोई पेशाब जांच कराने के लिए जा रहा है, कोई पखाना, कोई थूक। परस्पर जब मिलते थे तो यह प्रश्न करते थे कि आपके मरीज का क्या हाल है। त्रिवेदी जी परेशान सोचते थे, यहाँ रात दिन रोगियों का ही वृत्तांत सामने रहता है, कोई और बात नहीं। नीचे से ऊपर आओ तो प्राणों का संकट, ऊपर आओ तो रोगियों की दशा सुनो। घूमने का भी कोई अच्छा स्थान नहीं। बाजार बिल्कुल छोटा सा, अन्य सब जंगल, उतार चढ़ाव, इसी का नाम पहाड़ है। एक दिन त्रिवेदी जी को लौटने में कुछ विलंब हो गया, अंधेरा हो चला। लोगों ने पहले से ही उन्हें सतर्क कर दिया था कि कभी-कभी इधर भालू आ जाते हैं, उनसे होशियार रहना। त्रिवेदी जी चले तो चौकन्ने, तेज कदम लपके चले जा रहे थे और चारों ओर देखते जाते थे। ना जाने क्यों उनको ऐसा प्रतीत हो रहा था कि किसी ओर से भालू उन पर झपटना ही चाहता है। कुछ दूर पर एक पहाड़ी कंबल ओढ़े आ रहा था। उसे देखकर त्रिवेदी जी समझे कि भालू है। बस इतना सोचना था कि बक टूट भागे। उतार पर आकर जल्दी जल्दी घबराकर जो उतरने लगे तो पत्थर पर पैर पड़ा। वह पत्थर लुढ़का तो आप भी उसके साथ साथ लुढ़कते नीचे चले गए। पीछे से दो चार छोटे पत्थर उनकी छाती पर आकर लगे। त्रिवेदी समझे कि भालू ने छाती पर पंजा मारा, अतः हलक फाड़कर चिल्लाए, अरे दौड़ो, भालू ने खा डाला। कुछ डोम दौड़ पड़े। उन्होंने आकर त्रिवेदी जी को उठाया। त्रिवेदी जी बोले, भालू। एक डोम बोला, भालू यहाँ कहाँ पंडित जी, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा। भालू इधर कम आते हैं, बहुत कम में ही आज का दिन होगा। त्रिवेदी जी को लाख समझाया गया पर उन्होंने न माना। बोले, अपनी आंखों से देखे को कैसे झूठ मान लूं। त्रिवेदी जी का शरीर कई जगह से छिल गया था, पैर में मोच भी आ गई थी। लंगड़ाते हुए निवास स्थान पर पहुंचे। वहां जाकर अपने आतिथ्य से बोले, बस मैंने तो भर पाया, अब कल चला जाऊंगा। क्यों क्यों, अजी बस रहने दीजिए, बड़े नाम सुने थे पहाड़ के, यहाँ आकर सब कलई खुल गई। सवेरे उठो तो चारों तरफ घटाटोप पहाड़, जानो कैद खाने में पड़े हैं। ऊपर जाओ तो जान निकल जाती है। किसी तरह पहुंचो तो क्या देखो, कहाँ घूमो। मरीजों के हाल सुन सुनकर और जी घबराता है। आपको इन झगड़ों से क्या मतलब? आप अपना स्वास्थ्य सुधारिए। ये स्वास्थ्य सुधारने की बातें हैं या बिगड़ने की? मैं यहाँ रहूंगा तो बीमार पड़ जाऊंगा। आतिथेय ने कहा, आप भी क्या बात करते हैं, मैं बिल्कुल ठीक बात करता हूँ। त्रिवेदी जी किसी तरह ना माने और यद्यपि उनके पैर की मोच पूर्णतः ठीक नहीं हुई थी, तथापि वे वहां से चल दिए। त्रिवेदी जी ने घर आकर कसम खा ली कि वे पहाड़ कभी ना जाएंगे और भोवाली तो कदापि नहीं जाएंगे। अभी आप विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक जी की लिखी कहानी पहाड़ सुन रहे थे। इसी प्रकार की साहित्यिक कहानियां सुनने के लिए कथा साहित्य से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।